Bigg Boss 16 के कंटेस्टेंट Abdu Rozik दर्शकों और घर के सदस्यों दोनों के ही पसंदीदा कंटेस्टेंट है। जब से वे घर आए हैं, सबके चहीते बन गए हैं। शायद ही कोई हो जो उन्हें पसंद ना करता हो। लेकिन एक टीवी एक्ट्रेस ने हाल ही में अब्दू के खिलाफ मेकर्स पर निशाना साधा है और इसे एक बायस्ड शो बताया है, जबकि अब्दू तो सबके चहीते कंटेस्टेंट है। फिर ऐसा क्या हुआ, आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों, Abdu Rozik Salman Khan के शो Bigg Boss 16 के ऐसे कंटेस्टेंट हैं जो सबके फेवरेट है। तजाकिस्तानी सिंगर होने के बाद भी उन्हें देश की जनता का भरपूर प्यार मिल रहा है। लोगों को उनका गेम भी काफी पसंद आ रहा है। खुद Salman Khan भी उनको और उनके गेम को काफी पसंद करते हैं। अब्दू के इंडिया में हो रही पॉपुलैरिटी का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उन्हें कंटेस्टेंट्स और फैंस के साथ साथ फिल्मी सितारे भी पसंद करने लगे हैं। लेकिन अब्दू के रिसेंट एपिसोड में नजर आए रिएक्शन को देखकर छोटे पर्दे की एक जानी मानी एक्ट्रेस ने अपनी नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने अपने ट्वीट के जरिए Bigg Boss के मेकर्स पर निशाना साधा है। वो एक्ट्रेस कोई और नहीं बल्कि Bigg Boss 6 की विनर रह चुकी Urvashi Dholakia है। कोमोलिका का किरदार निभाकर घर घर पहचान बनाने वाली Urvashi Dholakia का हाल ही में ट्विटर पर Abdu Rozik को लेकर गुस्सा फूटा है। उन्होंने Bigg Boss के मेकर्स को बायस्ड बताया है। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा, बीते शो में नजर आया था कि अब्दू लगातार टास्क करने से इनकार करता रहा और सारा गेम अंकित पर पलट गया क्योंकि उन्होंने गेम छोड़ दिया था। कैसे Bigg Boss, क्या आप ठीक नहीं हो? प्लीज खुद की जांच कीजिए, क्या बकवास है। इसके साथ साथ उन्होंने colors tv को भी टैग किया। बता दें कि पिछले एपिसोड में कैप्टेंसी को लेकर एक टास्क हुआ था जिसमें अंकित गुप्ता खोपड़ी में बैठकर Abdu Rozik को टास्क दे रहे थे, लेकिन अब्दू और साजिद खान बार-बार इनकार करते रहे। इतना ही नहीं, कई बार टास्क के दौरान बोलने के बाद अंकित काफी नाराज हो गए थे और उन्होंने गुस्से में टास्क करने से इनकार कर दिया। हालांकि इसके बाद काफी हंगामा हुआ था, सबने साजिद खान को अनफेयर बताया था। बता दें कि उर्वशी अपनी बेबाकी के लिए खास तौर पर पहचानी जाती है। वे Bigg Boss को फॉलो कर रही हैं। तो दोस्तों, क्या आप उर्वशी की बात से सहमत हैं? हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताएं और ऐसे Bigg Boss के लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलें।